हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Mr Mobile में। तो दोस्तों, जितने भी लोग Google Pay यूज़ करते हैं उनमें से दोस्तों ज़्यादातर लोग Google Pay के जो सभी फीचर्स है उनके बारे में नहीं जानते, इसलिए वो दोस्तों Google Pay का सही से इस्तेमाल नहीं कर पाते। तो इस वीडियो में मैं आपको Google Pay के जितने भी फीचर्स है उनके बारे में दोस्तों डिटेल इन्फॉर्मेशन लाइव डेमो के साथ देने वाला हूँ। तो अगर ये वीडियो आप पूरा देखते हैं तो मैं गारंटी देता हूँ दोस्तों कि आप Google Pay के जितने भी फीचर या फिर फंक्शन बोलो वो आप आसानी से इस्तेमाल करना सीख जाओगे। तो दोस्तों वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो के नीचे जो लाल सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसे दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को भी एक लाइक जरूर कर देना। तो दोस्तों बढ़ते हैं हमारी वीडियो की तरफ। तो जिस फीचर की मैं दोस्तों सबसे पहले बात करने वाला हूँ वो है दोस्तों स्कैन एंड पे। तो दोस्तों आप दुकान या फिर मॉल वगैरह में जाते हैं तो वहाँ पे आपको बहुत सारे क्यूआर कोड पेमेंट करने के लिए देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप Google Pay का जो स्कैन एंड पे फीचर है उसका इस्तेमाल करके आप Google Pay से वहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। तो सिंपली उस पर आपको क्लिक कर देना है और अगर फर्स्ट टाइम करेंगे तो आपको टर्न ऑन का जो आ, कैमरा का ऑप्शन है उस पर आपको क्लिक कर देना है और परमिशन को अलाउ कर देना है। जैसे आप ओके मार देंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो कैमरा है वो ऑन हो जाएगा और आपको आपके सामने क्यूआर कोड शो हो जाएगा, उसको आपको स्कैन करना है और आपको जो भी अमाउंट है वो वहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आपको आपका यूपीआई पिन डालना है और पेमेंट कंप्लीट कर देना है। और दोस्तों अगर आपका कोई भी दोस्त आपको क्यू, उसका क्यूआर कोड भेजता है तो दोस्तों वहाँ पे आप अपलोड फ्रॉम गैलरी का जो ऑप्शन है यहाँ पे देख सकते हैं, वहाँ पे आप आपका जो फोटो है क्यूआर कोड का उसको अपलोड करके भी आप पेमेंट कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपका आपको क्यूआर कोड देखना है तो ऊपर जो क्यूआर कोड का ऑप्शन होता है उस पर क्लिक करके आप अपना भी क्यूआर कोड यहाँ पे शो कर सकते हैं। और दोस्तों इसी क्यूआर कोड को आप अपने दोस्तों में भेज के आप अपना पेमेंट भी करवा सकते हैं। तो अभी दोस्तों Google Pay के नेक्स्ट वाले फीचर के बारे में बात करते हैं जो है पे फोन नंबर। मतलब दोस्तों अगर किसी का भी फ़ोन नंबर Google Pay पे रजिस्टर है तो दोस्तों पे फ़ोन नंबर का जो ऑप्शन है यहाँ पे देख सकते हैं सेकंड वाला, तो उस पर क्लिक करके आपको बस करना क्या है, जो भी नंबर उसका Google Pay पे रजिस्टर है वो यहाँ पे सर्च मार देना है, या फिर अगर आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में है तो वैसे भी आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। सिंपली यहाँ पे मैं जो भी नंबर है उसका यहाँ पे अगर नाम भी अगर आप डालते हैं या फिर फ़ोन नंबर में डालते हैं तो उसका यहाँ पे नाम शो हो जाएगा। बस आपको उस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो मैंने ऑलरेडी इस पर पेमेंट किए इसलिए यहाँ पे कोई पेमेंट शो हो रहे है। अगर आप फर्स्ट टाइम करेंगे तो नीचे यहाँ पे सिंपली पे का जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे देख सकते हैं, तो उस पर क्लिक करना है आपको और जो भी अमाउंट आप उसको सेंड करना चाहते हैं वो यहाँ पे आपको डाल देना है और किस लिए सेंड करना चाहते हैं वो भी यहाँ पे आप दोस्तों डाल सकते हैं, ये कंपलसरी नहीं है। उसके बाद नीचे पे का जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको आपका यूपीआई पिन डाल देना है। अगर आपने यूपीआई पिन नहीं बनाया है तो मैंने Google Pay का यूपीआई पिन या फिर पूरा Google Pay का सेटअप है उसका वीडियो बनाया है, तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाके उस वीडियो को आप चेकआउट कर सकते हैं। तो सिंपली आपका यूपीआई पिन डालने के बाद नीचे यहाँ पे राइट का जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर आपको क्लिक कर देना है और आपका जो है पेमेंट कंप्लीट हो जाएगा। पेमेंट की तरह ही दोस्तों अगर आपका किसी के पास पैसे बाकी है तो उसको आप रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं, मतलब आपका पेमेंट जितना भी बाकी है उसका यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट पे क्लिक करके जितना भी अमाउंट है वो यहाँ पे डाल देना है और किस चीज़ के पैसे बाकी है वो यहाँ पे ऐड नोट में आप डाल सकते हैं। सिंपली उसके बाद आपको राइट पे क्लिक कर देना है और नीचे जो रिक्वेस्ट का जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर अगर आप क्लिक कर देंगे तो दोस्तों आपका जितना भी पेमेंट का रिक्वेस्ट है वो उसके पास चला जाएगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने रिक्वेस्ट 50 पे क्लिक कर दिया तो सामने वाले के पास यहाँ पे देख सकते हैं फिफ्टी रुपीज़ अमाउंट का यहाँ पे देख सकते हैं रिक्वेस्ट चला गया। तो अभी फिलहाल के लिए यहाँ पे देख सकते हैं ये अनपेड दिखा रहा है, तो जैसे ही वो पेड कर देगा मतलब ट्रांजेक्शन कंप्लीट कर देगा तो दोस्तों यहाँ पे आपको पेड लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा। तो अभी जो दोस्तों google pay का नेक्स्ट वाला फीचर है वो है Bank transfer. तो दोस्तों अगर किसी का नंबर google pay पे रजिस्टर नहीं है तो आप उसको Bank transfer भी कर सकते हैं। तो सिंपली Bank transfer पे क्लिक मारने के बाद दोस्तों आपको उसका अकाउंट नंबर और जो आईएफएससी कोड होता है वो दोस्तों दो डिटेल्स लगेंगे यहाँ पे आपको उसका Bank transfer करने के लिए। तो Bank transfer पे दोस्तों मैंने अलग से एक वीडियो बना दी है डिटेल में, तो दोस्तों उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहाँ से आप उस वीडियो को देख सकते हैं और अच्छे से समझ भी सकते हैं। तो दोस्तों google pay का जो नेक्स्ट वाला फीचर है वो है दोस्तों मोबाइल रिचार्ज। तो मोबाइल रिचार्ज दोस्तों आज के टाइम पे बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई है। तो google pay से आपको मोबाइल रिचार्ज करना है तो सिंपली मोबाइल रिचार्ज का जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर आपको क्लिक मार देना है। तो उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे दोस्तों जिसका भी आपको रिचार्ज करना है वो उसका नंबर आप यहाँ पे डाल सकते हैं। दोस्तों आप खुद का भी रिचार्ज google pay से कर सकते हैं। अगर आपके पास उसका नंबर कॉन्टैक्ट लिस्ट में सेव है तो कॉन्टैक्ट लिस्ट का जो आइकॉन दिखता है उस पर आपको क्लिक कर देना है और जो भी नंबर है उसको बस आपको सिलेक्ट करना है। अगर आपके पास नंबर सेव नहीं है तो सिंपली यहाँ पे आप डाल सकते हैं। तो नंबर डालने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो सिंपली यहाँ पे उसका नाम वगैरह आपको डाल देना है और उस नंबर का रजिस्टर सिटी वगैरह आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक मार देना है। जैसे जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक मार देंगे तो दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं जितने भी आपको रिचार्ज मारना है, जितने का भी आपको रिचार्ज मारना है उसके ऑप्शन यहाँ पे आपको नीचे शो हो जाएंगे। तो जितने का आपको रिचार्ज मारना है तो सिंपली दोस्तों उस पर आपको क्लिक कर देना है और आपका यूपीआई पिन डाल के ट्रांजेक्शन कंप्लीट कर देना है। तो दोस्तों नेक्स्ट फीचर है पे टू यूपीआई। अगर दोस्तों किसी को आपको उसका google pay का नंबर नहीं देना है तो उसको बोल देना है आपको उसका यूपीआई आईडी देने के लिए google pay का। तो कभी कभी दोस्तों सिक्योरिटी के रीजन से कोई कोई लोग अपना google pay का नंबर नहीं देते। तो दोस्तों google pay का यूपीआई आईडी आप कहाँ से ढूंढ सकते हैं उसके ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो बना दी है, तो उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो उसको आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो यूपीआई आईडी से पे करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे यूपीआई आईडी डाल देना है और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करके आपका जो भी अमाउंट है वो वहाँ पे आपको एंटर कर देना है और उसके बाद दोस्तों आपका यूपीआई पिन डाल के ट्रांजैक्शन को कंप्लीट कर देना है। तो नेक्स्ट है google pay का फीचर दोस्तों सेल्फ ट्रांसफर। सेल्फ ट्रांसफर दोस्तों आप तभी कर सकते हैं जब आपके google pay में दो बैंक अकाउंट ऐड होंगे। तो google pay में कैसे आप दो बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना दी है, तो उसके भी लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहाँ से आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। और उन दोनों अकाउंट में आप सेल्फ ट्रांसफर कैसे कर सकते हैं उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना दी है, तो उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मैं प्रोवाइड कर दूंगा। तो google pay का नेक्स्ट और सबसे बढ़िया फीचर है दोस्तों चेक बैलेंस। तो दोस्तों google pay में जो भी आपका बैंक अकाउंट लिंक होता है उसका आप बैंक बैलेंस भी चेक कर सकते हैं। तो सिंपली चेक बैलेंस पे आपको क्लिक कर देना है और जो भी आपका यूपीआई पिन रजिस्टर है उसको आपको क्लिक कर देना है, एंटर कर देना है। उसके बाद दोस्तों नीचे जो राइट का ऑप्शन दिख रहा है उस पर अगर आप क्लिक कर देंगे तो जो भी आपका बैंक का बैलेंस है वो यहाँ पे आपको शो हो जाएगा। तो Google pay का नेक्स्ट जो इंटरेस्टिंग फीचर है दोस्तों पे बिल्स। तो पे बिल्स में दोस्तों वो हम लोग को बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं लास्ट में सबसे पे बिल्स का ऑप्शन है। तो अगर आप उस पर क्लिक मार देंगे तो यहाँ पे दोस्तों बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको नीचे शो हो जाएंगे, जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी बिल पेमेंट, DTH या फिर केबल बिल पेमेंट, ऐसे बहुत सारे फंक्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इसके अलावा दोस्तों Google pay का जो रिचार्ज कोड होता है उसको भी यहाँ से आप परचेस कर सकते हैं और दोस्तों यहाँ से आप फास्टैग का भी रिचार्ज कर सकते हैं। तो यहाँ पे जितने भी सारे फंक्शन है उसके ऊपर दोस्तों मैंने हर एक के ऊपर सेपरेट वीडियो बना दी है, तो उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो जैसे कि दोस्तों आप कैसे Google pay से DTH का पेमेंट कर सकते हैं या फिर Google pay से आप कैसे जो प्ले स्टोर का रिडीम कोड होता है उसको आप कैसे परचेस कर सकते हैं, उसके ऊपर मैंने दोस्तों सेपरेट वीडियो बना दी है हर एक के ऊपर, तो उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहाँ से आप उनको चेकआउट कर सकते हैं। तो अभी बात करते हैं दोस्तों Google pay के कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग के बारे में। तो आपको अगर Google pay का सेटिंग देखना है तो आपका जो फोटो दिखता है उस पर आपको क्लिक मार देना है। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे आपका आपका जो Google pay का UPI ID होता है वो भी यहाँ पे आपको शो हो जाएगा, नंबर के नीचे ही होता है।
और अगर
दोस्तों आपको किसी अपने दोस्त को रेफर करना है Google pay पे, तो सिंपली यहाँ पे शेयर का जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर क्लिक करके यहाँ से आप यहाँ पे देख सकते हैं व्हाट्सअप वगैरह पे शेयर करके आपका लिंक उसको आप रेफर कर सकते हैं। Google pay दोस्तों रेफर एंड अर्न के लिए बहुत ही अच्छी खासी अमाउंट देता है, हंड्रेड के ऊपर ही देता है, कभी कभी आपको फिफ्टी के नीचे देखने को मिल जाएगा।
तो
Google pay से दोस्तों रेफर एंड अर्न करके भी आप अच्छी खासी अमाउंट कमा सकते हैं। दोस्तों अगर आपको आपका UPI ID और एक बनाना है, क्रिएट करना है, तो सिंपली आपको आपका जो बैंक अकाउंट का ऑप्शन दिख रहा है उस पर क्लिक मार देना है, या फिर यहाँ से दोस्तों आप आपका जो Google pay का यूपीआई पिन होता है उसको भी चेंज कर सकते हैं। सिंपली जो भी आपका बैंक अकाउंट दिख रहा है उस पर आप क्लिक मारेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको शो हो जाएंगे। तो यहाँ पे फर्स्ट वाला जो मैनेज UPI ID का ऑप्शन है उसके ऊपर आप क्लिक मारेंगे तो आप आपका और एक UPI ID create कर सकते हैं। और फॉरगॉट यूपीआई पिन का जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर क्लिक करके आप दोस्तों आपका जो Google pay का यूपीआई पिन होता है उसको आप चेंज भी कर सकते हैं। तो उसके लिए दोस्तों आपके जो डेबिट कार्ड की डिटेल्स होती है वो आपको फिर से फिलअप करनी पड़ेगी। तो Google pay का यूपीआई पिन कैसे चेंज कर सकते हैं उसके ऊपर भी दोस्तों मैंने वीडियो बना दी है, तो उसकी भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको Google Pay कस्टमर केयर से भी कॉन्टैक्ट करना है तो उसकी भी वीडियो मैंने बना दी है, तो उसकी भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो यहाँ तक वीडियो देखने के बाद दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको Google pay के जो सारे फीचर्स है उसके बारे में अच्छे से जानकारी मिल गई होगी। अगर फिर भी आपके मन में किसी भी फीचर्स के बारे में या फिर फंक्शन के बारे में कोई भी डाउट है तो नीचे आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही, तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।